नमस्ते। कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। ओम बिरला जी अच्छे फॉर्म में हैं, लेकिन ओम बिरला जी को और भी कुछ करना पड़ेगा। आज राहुल गांधी जी जो थे उनके नीट पर लेकर और हंगामा करने के पूरे जितने भी उनके उनके सपने थे उन पर तुषारापात हो गया जब स्पीकर ने यानी ओम बिरला जी ने उनको अनुमति नहीं दी। अनुमति देने के समय जिस तरह से वो बोल रहे थे कि जब स्पीकर बोल रहे थे तो बीच में बोलते हैं सुनिए सुनिए, हिंदुस्तान के लोग ऐसा चाहते हैं। अच्छा, आपने संभवतः ये नोटिस नहीं किया होगा, लेकिन मैं बीजेपी वालों को कुछ क्लू देना चाहता हूँ, क्योंकि बीजेपी वाले जो हैं इस पूरे नैरेटिव के वॉर में पूरी तरह से न केवल पिछड़ रहे हैं, बिल्कुल ही एक तरह से कह रहे हैं कि धराशायी हो रहे हैं। पूरे टाइम पे ये आदमी जो था वो लाल किताब लेके और हिंदुस्तान हिंदुस्तान करता रहा, लेकिन कभी भी एक भी बीजेपी के वाले के कभी ये होश में नहीं आया कि जब भी ये हिंदुस्तान बोले तो इसको लाल किताब दिखा के बोले कि भैया इसमें हिंदुस्तान कहाँ है, दिखा दो। क्यों? क्योंकि संविधान में हिंदुस्तान शब्द कहीं है ही नहीं। हिंदुस्तान शब्द भारत का है ही नहीं, भारतीयों का है ही नहीं। हाँ, नेहरू जी को जरूर हिंदुस्तान शब्द से काफ़ी प्रेम था, और आपको पता है कि हमारे राहुल गांधी जो हैं वो नेहरू जी के एक तरह से अपने आप को ऑल्टर ईगो मानते हैं कि जो भी नेहरू जी ने कहा किया, जो भी उल्टे पुल्टे काम किए, जो भी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर <clears throat> ब्लंडर्स किए, वो वो सब जो है वो बहुत अच्छा मानते हैं। यहाँ तक कि इमरजेंसी को भी बहुत अच्छा मानते हैं। आप सोच सकते हैं कि इमरजेंसी पर जब निंदा प्रस्ताव पढ़ रहे थे स्पीकर महोदय, तो उस पर भी राहुल गांधी को आपत्ति थी। तो मैं हमारे भारतीय जनता पार्टी वालों से पूछना चाहता हूं कि जब यह व्यक्ति हिंदुस्तान बोलता है तब आप क्यों नहीं अपनी संविधान की किताब लहरा कर इसको पूछते हैं कि भाई तू बता ये हिंदुस्तान किधर है? संविधान में हिंदुस्तान है क्या? संविधान के साथ खिलवाड़ कौन कर रहा है? संविधान में परिवर्तित कौन कर रहा, संविधान में परिवर्तन कौन कर रहा है? भारत को हिंदुस्तान कौन बना रहा है? <clears throat> अच्छा, लोग कहेंगे कि अरे ये क्या है, ये तो मामूली से सेमेंटिक्स है, इसमें ऐसी क्या बात है। इसमें बहुत बात है। इसको जो है भाई लोग जो है वो बहुत जानबूझ के करते हैं कि ख़ास तौर से हमारे भाईजान लोग भारत वाले जो हैं, जी हाँ, भारत वाले जो भाईजान लोग हैं वो इसको हिंदुस्तान ही बोलते हैं, क्योंकि उनको इसको डिस्टिंग्विश करना होता है पाकिस्तान से।
उनका कहना है कि हिंदुस्तान अलग है, इस्लामिस्तान अलग है, वो उम्मत जो है उनकी वो अलग देश है, और सेपरेटिज्म वाला जो पूरा किस्सा चलता है इस्लाम में, उसको हिंदुस्तान शब्द बोलकर ही बार बार स्ट्रेस किया जाता है। और राहुल गांधी भी मुझे नहीं लगता कि ये अनजाने में कर रहे हैं, क्योंकि राहुल गांधी जी जिन लोगों से आजकल गाइडेड हैं वो सारी चीज़ें जो है वो बहुत समझ बूझ के करते हैं। हर चीज़ में एक पर्पज़ होता है, हर चीज़ में एक लक्ष्य होता है, हर चीज़ में एक उद्देश्य होता है। इसलिए राहुल गांधी जी संविधान के बाहर जाके संविधान को तोड़ते हुए, संविधान की मर्यादा को लांघते हुए हर स्थान पर भारत को हिंदुस्तान शब्द से संबोधित करते हैं। इंडिया that is Bharat, ये संविधान में लिखा हुआ है। तो ये हिंदुस्तान कहाँ से आया? जब हिंदी में बोलते हो तो भारत क्यों नहीं बोलते मिस्टर राजीव गांधी, राहुल गांधी, राहुल राजीव गांधी, सॉरी पूरा नाम इनका है राहुल राजीव गांधी होना चाहिए, क्योंकि इनके जो दादाजी थे उनका नाम था फिरोज़ घैंडी। वो घैंडी से गांधी बन गए क्योंकि गांधी जी ने उनको अडॉप्ट कर लिया और उसके बगैर वो इंदिरा जी की शादी नहीं हो पा रही थी, वो पारसी थे और उनको एक प्रकार से हिंदू बना लिया। बड़े बड़े किस्से हैं भाई इस राजवंश के। अब बात यहाँ पर आती है कि पाकिस्तान वाले क्या करते हैं। आप पाकिस्तानी न्यूज़ चैनल्स को सुनिए, आप पाकिस्तानी यूट्यूबर्स को सुनिए, आप पाकिस्तानी उर्दू अखबारात को पढ़िए, कहीं पर भी शब्द हिंदुस्तान उपयोग में नहीं आता है। तो फिर राहुल गांधी को भारत को हिंदुस्तान बनाने में क्या उद्देश्य है, उनका क्या हिडन एजेंडा है, वो कौन सा नैरेटिव सेट करना चाहते हैं, यह जानना अत्यंत आवश्यक है। आइए इसको हम एनालाइज करते हैं कि ये हिंदुस्तान शब्द कहाँ से आरंभ हुआ। देखिए, अठारह सौ सत्तावन के बाद से भारत में धारा प्रवाहित हुई दो, एक हिंदी की धारा प्रवाहित हुई, एक उर्दू की धारा प्रवाहित हुई। उसके पहले एक खड़ी बोली टाइप की चलती थी, जिसको बाद में जाके हमारे गांधी जी ने हिंदुस्तानी एक उसको नाम दे दिया। लेकिन चूँकि पाकिस्तान का विभाजन हुआ, मुसलमान अपना पाकिस्तान लेके और कुछ प्रतिशत वहाँ गए और बाकी को नेहरू जी ने यहीं रख लिया, इस आशा में कि वो उनके ग़ुलाम बन जाएंगे और उनको वोट देते रहेंगे। इस बार कांग्रेस ने उसी प्रकार का एक्सपेरिमेंट दोबारा किया। अब उस एक्सपेरिमेंट से क्या नुकसान हुए वो सब इतिहास में हम देख चुके हैं। आप देखें कि हमारे देवबंदियों ने जानबूझकर इसको हिंदुस्तान के रूप में प्रचलित किया है। देवबंदियों ने। ये दुराग्रह जो है, ये बरेलवियों का नहीं है, उनको कोई ज़्यादा फ़र्क पड़ते देखा नहीं मैंने, क्योंकि आखिरकार पाकिस्तान में तो जो मेजॉरिटी है वो बरेलवियों की है, सत्तर अस्सी परसेंट तो वहाँ बरेलवी ही है। लेकिन ये देवबंदियों ने यहाँ पर कॉम्पोजिट नेशनलिज्म के नाम पर और एक झूठी कहानी गढ़कर ये कह के कि साहब की जो हज़रत आदम सलाम थे, वो सबसे पहले हिंदुस्तान में आए थे, इसलिए वो हिंदुस्तान जो है वही उनका ही मुल्क है और सबसे ओरिजिनल जो बाशिंदे हैं हिंदुस्तान के, वो वो मुसलमान ही हैं, हज़रत आदम के बाशिंदे, हज़रत आदम के वंश के लोग हैं। तो भाई ये जो नैरेटिव है इसको इस्टेब्लिश करने के लिए राहुल गांधी जो है वो अपना कंधा दे रहे हैं देवबंद को। ये देवबंद का नैरेटिव है और देवबंद का नैरेटिव ये है कि चूँकि यहाँ पर सबसे पहले हज़रत आदम इस्लाम आए थे, इसलिए पूरे ज़र्रे से बर्रे सग़ीर को हमें इस्लामी बनाना है और जो कोई भी यहाँ पर इस्लाम के अलावा और कोई रहते हैं और उनको अगर कोई दिक्कत है इस्लाम से तो वो ये छोड़ कर ये मुल्क छोड़ कर चले जाए। आपने सुना है ना देवबंदियों को कहते हुए ये? उन देवबंदियों के कहने के पीछे उसके मर्म में यह एक विश्वभुजा विश्वभुजा एक विमर्श है, नैरेटिव है। इसको राहुल गांधी लगातार बढ़ावा दे रहे हैं। तो भाई लोगों, आपके पास भी संविधान की कुछ इस प्रकार की, जिस प्रकार के इनके पास हैं, कुछ छपवा अपवा लो, आसानी से छप छपा जाएंगी। जैसे ही ये उल्टी पुल्टी बात करें खड़े होके, जैसे ही ये इमरजेंसी के फेवर में बोले, तो आप लोग भी क्यों नहीं लहराते भाई? आपको किसी ने मना किया है क्या कि संविधान की कसम खाओ या संविधान पर कोई एकाधिकार हो गया है कांग्रेस पार्टी का? कांग्रेस पार्टी ने, आप खुद ही कहते हो कि कांग्रेस पार्टी ने जितनी संविधान के साथ ज्यादतियाँ की, कांग्रेस पार्टी ने संविधान को जितना बर्बाद किया, इमरजेंसी लगाई, ये सब किया, कहते तो रहते हो लेकिन पकड़ते नहीं हो। इसीलिए कहते हैं बीजेपी वालों, नैरेटिव में आप बहुत पिछड़ रहे हो। अच्छा, क्या है कि भाई कांग्रेस में सब जानते थे कि राहुल गांधी पप्पू है, लेकिन राहुल गांधी ने ये काम तो अवश्य किया कि उसको ये समझ में आ गया कि वो पप्पू है, तो इसने उसने जो है वो एक्सपर्ट्स को कोऑप्ट कर लिया और वो एक्सपर्ट्स जो है वो सारे बाहर बैठे हैं। इसका जो मेन मेंटर है वो क्रिस्टोफ जाफरलॉ है, मैं कई बार आपको बता चुका हूँ। क्रिस्टोफ जाफरलॉ से ही सारे नैरेटिव आप जानिए कि अमेरिकन लेफ्ट में भी ज़्यादातर जो नैरेटिव है वो फ्रेंच लेफ्ट से ही आते हैं। पूरी दुनिया में लेफ्टिज्म का प्रचार प्रसार जो है वो अधिकतम फ्रांस से ही हुआ है।
तो ये लोग जो है वो उनसे उनको कोऑप्ट कर लिए हैं। इन्होंने क्रिस्टोफ जैफरलॉ को कोऑप्ट कर लिया। आपने देखा होगा कि सत्यनारायण गंगाराम पित्रोदा उर्फ सैम पित्रोदा का तुरंत रीइंस्टेटमेंट हुआ। तुरंत रीइंस्टेटमेंट क्यों हुआ? क्योंकि जो ब्रिज है, जो सेतु है, जो इनके बीच में जो एक दूसरे का संदेश प्रदान करने वाला, प्लान बनाने वाला, एक्शन प्लान बनाने वाला, तो सैम पित्रोदा ही है ना। सारे जो संवाद है वही करता है और इनको जो है उसके बाद फिर पूरा का पूरा प्लान बना के देता है कि भाई ये देखो क्रिस्टोफ जैफरलॉ ने ये कास्ट नैरेटिव बनाया है, इसको चलाना है। कि भाई देखो क्रिस्टोफ जैफरलॉ ने ये है संविधान का नैरेटिव बनाया है, इसको चलाना है। कि देखो भाई क्रिस्टोफ जैफरलॉ ने ये हिंदुत्व का नैरेटिव बनाया है, इसको चलाना है। और इसको ये आराम से चलाते हैं। तो भाई भारतीय जनता पार्टी वालों, यदि आप नैरेटिव में पिछड़ रहे हो तो आप भी कोऑप्ट कर लो ना। आपको इतना क्या अहंकार है कि आपको सब कुछ आता है? यदि आपको सब कुछ आता होता तो आप नैरेटिव वॉर में इस बुरी तरह से नहीं पिटते जैसे कि आप 2024 के चुनाव में पिटे। यदि आपको सब कुछ आता होता तो आप 400 पार का नारा जो है बिना किसी कारण के और बिना कोई उसका रैशनलाइजेशन दिए हुए आप नहीं बनाते। यहाँ पर आपने गड़बड़ियाँ की हैं, मान लीजिए, मान लेंगे तो आगे सुधार हो सकेगा। आखिरकार हम जो हैं वो हम आपके हित चिंतक ही हैं ना। तो ये नैरेटिव वॉर को भाई साहब आप ये बैठे हुए जो एक्सपर्ट हैं ना, ये फ्रेंच और यूएस में बैठे हुए, इनसे आप इस तरह से नहीं जीत सकते। आपके यहाँ कोई इन हाउस एक्सपर्टीज़ नहीं है, यह आपको अच्छी तरह से मानना पड़ेगा। और ग्राउंड लेवल पर जो आपका कार्यकर्ता है, जो ग्राउंड लेवल पे इसको डिफ्यूज़ कर सकता है, उसको भी आपने एलिनेट कर लिया है। इसलिए सुधार कर लीजिए और राहुल गांधी को लगातार संविधान की प्रतियां आप भी दिखाइए, उनको पकड़िए और उनको पकड़ के उनकी लानत मलामत कीजिए, तब जाके तो कुछ काम बनेगा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।